नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं tulsi COMICS की एक और मज़ेदार कॉमिक्स, PAHELI KA CHAKARVYUH। PAHELI KA CHAKARVYUH, कथानक VIJAY KUMAR VATS, संपादन परमिला जैन, चित्रांकन G.S.RAJAVAT, KRISHNA RAJAVAT। राजा चरण सेन को पहेलियां बूझने का विचित्र शौक था। वह प्रतिदिन दरबारियों से अजीब अजीब पहेलियां पूछता था। एक पेड़ पर दो कबूतरों का जोड़ा बैठा हुआ है, कैसे इस बात का पता चले कि दोनों में से कौन कबूतर है और कौन कबूतरी है? महाराज, आज तो आपने बड़ी ही सरल पहेली पूछी है। इस पहेली को तो कोई भी पूछ सकता है। कबूतरों के जोड़ों के आगे दाना डालो, तब उनमें से जो दाना चुगेगा वह होगा कबूतर और जो दाना चुगेगी वह होगी कबूतरी। वाह, मान गए तुम्हें, क्या दिल खुश करने वाला जवाब दिया है। जिस किसी का भी उत्तर उसे सही जंचता, उसे वह दिल खोलकर पुरस्कार देता। राजकोष के धन की बर्बादी है यह। चरण सेन की इस आदत से प्रधानमंत्री माधवकरण बहुत परेशान था। महाराज को कैसे पहेलियों के चक्रव्यूह से बाहर निकाला जाए। महाराज की इस आदत के कारण दरबार में तमाम समय इसी प्रकार की बातें होती रहती हैं। महाराज का सारा समय नई पहेलियां खोजने में व्यस्त चला जाता है। राजहित के कार्यों के लिए वे समय निकाल ही नहीं पाते हैं। पहेली का उत्तर बताने वालों को राजकोष में से पुरस्कार देकर बेवजह राजकोष खाली करने में लगे हुए हैं महाराज। जैसे भी हो, महाराज की इस गंदी व महंगी आदत को छुड़ाना ही होगा, लेकिन कैसे? एक दिन, महाराज, राजकुमारी बेला अब सयानी हो गई है। तुम ठीक कह रही हो महारानी चंदा। महाराज, जब बेटी सयानी हो जाए तो उसके विवाह में देरी नहीं करनी चाहिए। आप शीघ्र ही बेला के स्वयंवर का आयोजन कर उसमें दूर दूर के राजकुमारों को बुलवाइए। नहीं महारानी, हम अपनी बेटी के लिए स्वयंवर का आयोजन नहीं करेंगे। यह आप क्या कह रहे हैं महाराज? हाँ महारानी, मैं अपनी बेटी के लिए स्वयंवर से नहीं अपितु दूसरे ढंग से वर चुनूंगा। वह दूसरा ढंग कौन सा है महाराज? मैं राजकुमारी बेला का विवाह उसी के साथ करूंगा जो मेरी पहेली का सही सही उत्तर देगा। ओह सत्यानाश! महाराज बेटी के लिए योग्य वर की तलाश पहेलियों के द्वारा करेंगे। महाराज की इस सनक के बारे में क्या कहूँ, क्या ना कहूँ। राजा चरण सेन अब इसी उधेड़बुन में लग गया। सही दामाद की खोज के लिए कौन सी पहेली बूझनी चाहिए? हाँ, यह पहेली ठीक रहेगी। नहीं नहीं, इस पहेली को तो कोई मूर्ख भी बूझ सकता है, इसे नहीं बूझूंगा मैं।
कई दिन बीतने पर भी राजा चरण सेन सही पहेली का चुनाव न कर पाया। एक दिन जब कई दिनों की लगातार वर्षा के बाद आसमान खुला तो चरण सेन घूमने के उद्देश्य से महल की छत पर चला गया। आहा, आकाश में खिला इंद्रधनुष कितना लुभावना लग रहा है। वह कुछ पल इंद्रधनुष को देखता रहा। मिल गई मिल गई, राजकुमारी बेला के वर की खोज के लिए नई व अनोखी पहेली मिल गई। अगले दिन जब दरबार लगा, हमने राजकुमारी बेला का विवाह करने का निश्चय किया है। जो हमारे हाथ में इंद्रधनुष लाकर देगा, हम उसी के साथ बेला का विवाह करेंगे। महाराज, बेटी के विवाह में भी आप पहेलियों का समावेश कर रहे हैं, यह ठीक नहीं है। यह सुन चरण सिंह की भ्रुकुटी तन गई। प्रधानमंत्री जी, बेला आपकी नहीं, हमारी बेटी है। उसका विवाह हम जैसे चाहेंगे वहीं करेंगे। जी महाराज। महाराज की सनकीपन की तो अब हद ही हो गई है। लोगों के बीच उस दिन राजा चरण सेन के इस घोषणा की ही चर्चा थी। महाराज ने राजकुमारी बेला से विवाह करने की शर्त के लिए जो पहेली पूजी है, उसे कैसे हल किया जा सकता है भला? भला इंद्रधनुष को हाथ में कैसे लाकर दिया जा सकता है? लगता है महाराज पगला गए हैं। दूसरी ओर, इस विचित्र पहेली के कारण कहीं महाराज किसी कुपात्र के साथ राजकुमारी बेला का विवाह न कर बैठे। तभी सहसा उसे ध्यान आया। बिंदल नगर का युवा राजा अलंकार बहुत ही बुद्धिमान व हर तरह से राजकुमारी बेला के योग्य है। इस विषय में मुझे बिंदल नगर जाकर राजा अलंकार से बात करनी चाहिए। वह उसी समय राजा चरण सिंह के पास पहुंचा। महाराज, कुछ समय के लिए मैं राज्य से बाहर जाना चाहता हूँ। ठीक है। वह उसी दिन बिंदल नगर रवाना हो गया। बिंदल नगर पहुंचने पर, राजन, हमारे महाराज अपनी पुत्री का विवाह करना चाहते हैं। मेरी इच्छा है कि राजकुमारी बेला के साथ आपका विवाह होना चाहिए। प्रधानमंत्री जी, हमारे ही साथ क्यों? क्योंकि मुझे विश्वास है कि आप ही वह शख्स हैं जो राजा चरण सेन द्वारा पूछी गई पहेली को हल कर सकते हैं। यह पहेली का क्या चक्कर है प्रधानमंत्री जी? राजन, हमारे महाराज उसी के साथ राजकुमारी बेला का विवाह करेंगे जो उनके द्वारा पूछी पहेली को हल कर पाएगा। ओह, ऐसा? यह तो बड़ी ही विचित्र बात बताई है आपने। राजन, इसी बात का तो दुख है मुझे कि मैं बहुत चाहने पर भी महाराज को उनकी इस सनक से छुटकारा नहीं दिला पाया हूँ। आपके पास इसी आशा से आया हूँ कि शायद आप ऐसा कर सके। राजा चरण सिंह जी ने कौन सी पहेली पूछी है? उनकी पहेली यह है, जो कोई भी उनके हाथ में इंद्रधनुष लाकर देगा, उसी के साथ वे राजकुमारी बेला का विवाह करेंगे। ओह, तो यह बात है।
हाँ राजन, मुझे डर है कि कहीं कोई कुपात्र इस अवसर का फ़ायदा ना उठा जाए। प्रधानमंत्री जी, घबराइए नहीं। इंद्रधनुष को हाथ में लाना तो बहुत ही सरल कार्य है, मैं ऐसा करके दिखा सकता हूँ। तो मेरा यहाँ आना सफल हो गया। हाँ प्रधानमंत्री जी, मैं राजा चरण सेन के सम्मुख ऐसा करके दिखाऊँगा, पर इससे पहले उन्हें थोड़ा सबक भी सिखाना चाहूँगा ताकि वे पहेली बूझना छोड़ दें। ओह, यह तो सोने में सुहागा होगा। प्रधानमंत्री जी, आप मोहन नगर पधारिए, मैं भी शीघ्र वहां आऊंगा। ठीक है राजन। इस घटना के दस दिन पश्चात ही राजा अलंकार मोहन नगर में था। महाराज, मैं आपकी पुत्री बेला के साथ विवाह करना चाहता हूँ। राजन, राजकुमारी बेला के साथ वही विवाह कर पाएगा जो मेरे हाथ पर इंद्रधनुष लाकर रखेगा। महाराज, इंद्रधनुष तो आकाश में होता है, उसे भला पृथ्वी पर कैसे लाया जा सकता है? राजन, यदि इंद्रधनुष को पृथ्वी पर लाना सरल कार्य नहीं है तो राजकुमारी बेला के साथ भी विवाह कर पाना कोई सरल कार्य नहीं है, समझे? ओह महाराज, यदि मैं इंद्रधनुष को आपके हाथ पर ना ला सका तो? तो जो ऐसा कर पाएगा उसी के साथ राजकुमारी बेला का विवाह करेंगे हम, चाहे ऐसा करने वाला कोई भी हो। हाँ, वह कोई भी हो सकता है, साधारण आदमी भी, कोई चोर बदमाश भी। हाँ हाँ, चोर बदमाश भी। ओह, यह तो आपकी जाति है महाराज। आप मेरी कोई भी परीक्षा लेकर देख सकते हैं, मैं आंख मूंद कर हर परीक्षा दे सकता हूँ। मैंने वेद पुराणों का भी अध्ययन किया है। आपके राज्य के बड़े से बड़े पंडित भी। बस बस, ये काम तो कोई भी कर सकता है। मैं चाहता हूँ कि बेला का पति इन सबसे अलग अत्यंत कुशाग्र बुद्धि का स्वामी होना चाहिए। ओह, तब तो राजकुमारी बेला के साथ मेरा विवाह कदापि नहीं हो सकता है महाराज। तुम्हें यहाँ यह इच्छा लेकर आना ही नहीं चाहिए था। राजा अलंकार वापस लौट आया। उसी रात तभी, कौन हो तुम? मैं मैं एक चोर हूँ और राजा का खजाना लूटने आया हूँ। तुम्हारी इतनी हिम्मत, इसे महाराज के पास ले चलो। जब पहरेदार उसे चरण सेन के पास लेकर पहुंचे, कौन है ये? महाराज, मैं आपका होने वाला दामाद हूँ। खामोश, जानते हो क्या बक रहे हो? वही कह रहा हूँ जो सच है महाराज। महाराज, यह एक चोर है। यह खजाने में चोरी करने के उद्देश्य से महल में घुसा था। ओह, चोर होकर हमारा दामाद बनने के सपने देख रहा है नालायक। महाराज, मैंने आपकी पहेली का हल ढूंढ लिया है, इसलिए मैं आपका होने वाला दामाद हुआ कि नहीं?
तुमने हमारी पहेली का हल ढूंढ लिया है? हाँ महाराज, कल प्रातः होने पर मैं आपको इंद्रधनुष दे सकता हूँ। यदि तुम हमारी पहेली का हल जानते थे तो फिर महल में चोरी के उद्देश्य से क्यों घुसे थे तुम? महाराज, राजकुमारी बेला से विवाह करने के बाद आपके खजाने पर मेरा भी तो हक बनता है, इसलिए मैं महल में घुसकर यह देखना चाहता था कि खजाने में क्या कुछ है। तभी इन पहरेदारों ने मुझे पकड़ लिया। महाराज, इन पहरेदारों को दंडित कीजिए, इन्होंने आपके होने वाले दामाद का अपमान किया है। खामोश, बार बार स्वयं को हमारा होने वाला दामाद नहीं कहो। पहरेदारों, इसे इस समय ले जाकर कारागार में बंद कर दो, कल इसका निर्णय करेंगे हम। जी महाराज। यह आप ठीक नहीं कर रहे हैं महाराज, होने वाले दामाद का ऐसा स्वागत। जब पहरेदार चोर को वहां से ले गए, क्या सचमुच यह चोर मेरे हाथ में इंद्रधनुष लाकर धर सकता है? अगर उसने ऐसा कर दिया तो? कुछ भी हो, मैं किसी भी हालत में एक चोर के साथ अपनी इकलौती बेटी बेला को नहीं ब्याहूंगा। मैं चोरी के अपराध में कल चोर को प्राण दंड दे दूंगा, तब ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। जब चोर ही जीवित नहीं रहेगा तब कैसे वह बेला के साथ विवाह का दावा पेश कर पाएगा? अगले ही दिन, चलो तुम्हें महाराज ने दरबार में बुलाया है। महाराज के होने वाले दामाद के साथ जरा इज्जत से पेश आओ तुम लोग, वरना क्या कर लेगा हमारा। तब राजा का दामाद बनते ही सबसे पहले तुम्हें नौकरी से निकलवाऊंगा मैं।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।